असलाम लेकुम वीवर्स आज मैं आपको बहुत ही टेस्ट्री और स्पाइसी स्पेगेडी बनाना सिखाऊंगी यह रेसिपी बनाने के लिए आपको इनश्या की जरुरत है 250 g बॉना सिखर लबाई में कटो हुआ दो से तिन गाजरे बरी कटि हुई एक बड़ी हरी शिम्रण मेर्च क्यूबस में कटो हुआ आदा रेट और आदा यैलो शिम्रण मेर्च क्यूबस में कटो हुआ ये optional है, अगर आपके पास ना हो तो ना डाले इसके लावा, एक बंगोबी, बरी क्लंबाई में कटी हुई, तक्रीबन एक कप लेसन, कुटा हुआ, एक खाने का चमच, अद्रक कुटा हुआ, एक खाने का चमच, तीन हरी मिर्चे बारी कटी हुई, एक दिर्म्यानी प्यास बारी कटी हुई अलावा मसालों में आपको इन चीजों की जोगत है एक चाय का चमच काली मिर्श कुटी हुई एक चाय का चमच लाल मिर्श कुटी हुई एक खाने का चमच चिकंते का मसाला एक खाने का चमच चपली कबाब मसाला और नमक हस्विजाय का दो खाने के चमच स्वाया सॉस, दो खाने के चमच रचिली सॉस, दो खाने के चमच सुफैक सेर का और एक पैकट स्पैगेडी का तो सबसे पहले हम स्पैगेडी को बॉय करते हैं एक बड़े पैन में पानी लें और उसमें एक खाने का चम्मच नमप और एक खाने का चम्मच कुकिंग ओयल डाल कर उबा लें जब पानी उबनने लगे तब उसमें एक पैकेट स्पैगेडी डाल दें स्पैगेडी मैंने बॉइ करके रख दी है अब चिकन प्यार करें पैन में हाफ कप ऑईल डाले जब ऑईल गरम हो जाए तो प्यास डालकर हलका सा सौते कारें अब चिकन दालें है और साहथ लख सन और अदर अचरेम नाल बेर भर्ण और यादी नादी कर अचिकन डालें कि यह पाली दाप हमें बाद फितंकर कलें से वाइद जाए जाए अब इसमें इसमें ग्राइम मसाली दाल कर भूलने और साथ ही सिल्का, सोया साथ, और चिली सॉस जाल पर अच्छी तरह मिक्स कर लें तकीवन पांच में बाद की चिकन कुख हो गया है अब इसमें स्पैगेटी डाल दें और तमाम सब्जिया भी डाल कर 15 मिंट के लिए दम पर वर्ब दें अच्छी तरह मिक्स करें मैं यह कर दें स्पैगेटी में डिष्आड कर दी है अब इसको घ्रीचना और ग्रीन चीली के साब दालिश करें और साथ में एक लेमन का जूस जान दें लीजे आपकी बहुत ही टेस्टी और स्पाइसी स्पगेटी तेयार है आप इसे घर पर ज़रूर ट्राइब करें और अपना फीडबैक मुझे दें और आइम शूर अगर आपने एक बार इसे इस रसी पर ट सब्सक्राइब नरूर करें थैंक यू